जिंदगी तो किस्मत से चलती है doston, dimag se chalti to बीरबल bhi बादशाह होता। क्या मैं सही कह रहा हूं? यदि हां तो एक कमेंट जरूर कीजिएगा। एक बाप के दो बेटे, पिता का देहांत हो जाता है। अरबपति खरबपति या उससे बड़े नाम ले सकता हूं, उनके बेटों की बात कर रहा हूं मैं। मां जिंदा रहती है, मां ने दोनों बेटों को बराबर उनकी पसंद का बिजनेस बांट कर दिया। एक बेटा आज दुनिया के सबसे अमीरों की गिनती में आता है और एक बेटा कहां होना चाहिए, किस गिनती में होना चाहिए, आप समझ सकते हैं। कारण क्या है? मेहनत का, किस्मत का, अच्छे बुरे का, कुछ समझ में नहीं आता doston। मेरे तो नहीं आया है, आपके यदि आया हो तो एक कमेंट जरूर करें। इस दुनिया में बहुत से बड़े-बड़े लोगों को आज तक ये समझ में नहीं आता है, आया है कि कमाता कौन है, किस्मत कमाती है या मेहनत कमाती है। मैंने आप लोगों से भी काफी बार कमेंट्स किए हैं, आप लोगों के जवाब मिले जुले आए हैं, एक तरफा जवाब नहीं आए। या यूं कह सकता हूं सेवेंटी थर्टी का रेशियो आता तो मैं पता लगा लेता। काफी कोशिश की मैंने, मगर जिनमें बीती है वो कहते हैं किस्मत कमाती है, और जिन जिनमें अभी तक नहीं बीती वो कहते हैं मेहनत कमाती है। doston, यदि मेहनत कमाती तो उन दोनों भाइयों में मैं आज भी किसी को दोषी नहीं मानता। दोनों बराबर मेहनत करते हैं और जो कमजोर है वो ज्यादा मेहनत करता है मेरी नजर में। मगर एक अरबपतियों की लिस्ट में है और एक कर्जदारों की लिस्ट में है। दुनिया की सच्चाई कुछ और होती है, समझ अपन कुछ और लेते हैं और होता कुछ अलग है। doston, रिश्ते बनाने और निभाने में यही अंतर है जो पैसा कमाने और खर्च करने में है।
जो खर्च करना जानता है वो पैसा खर्च करते भी कमा लेता है, और जो कमाना जानता है उसको पता नहीं होता है खर्च कैसे करें। ये जीवन की सच्चाइयां, ये जीवन के कटु अनुभव आपको यदि सुनने हैं, देखने हैं, समझने हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाला वीडियो मैं विश्वास दिलाता हूं आपको इससे भी ज़्यादा बढ़िया होगा। अपना ख्याल रखिए, अपने माता पिता का अपने से पहले और अपने से ज़्यादा ख्याल रखिए, क्योंकि आप जो कुछ भी हो, आज जिस मुकाम पे हो, वो मुकाम हासिल कराने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। ये मेरे विचार हैं, आपके विचार भी मेरे से मिलते जुलते हैं तो एक कमेंट जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।